नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम इतिहास के पन्ने। अभी पिछले दिनों इतिहास के जगत में एक बहुत बड़ा स्तंभ गिर गया। सिंबॉलिकली बोल रहा हूं कि गिर गया स्तंभ। दरअसल बहुत ही जाने माने इतिहासकार थे प्रोफेसर Ranajit Guha, उनकी मृत्यु हो गई। ठीक एक महीना छोटे थे अपने सौवें साल से। 1923 में उनका जन्म हुआ था और 2023 में उनका देहांत हुआ, बस एक ही महीने का फर्क था। प्रोफेसर Ranajit Guha के बारे में हम आज बात करेंगे क्योंकि उनका जो इतिहास था, मॉडर्न हिस्ट्री के वो स्कॉलर थे, उसमें उन्होंने कुछ ऐसा किया था जिसके कारण से एक तरह से एक बहुत लंबे समय के लिए एक मेजर कंट्रोवर्सी रही, एक मेजर पोलराइजिंग फिगर के तौर पे वो रहे। तो हम प्रोफेसर Ranajit Guha, उनके काम और उसके चलते इतिहास में, हिस्टोरियोग्राफी में किस तरह का इम्पैक्ट हुआ उसके बारे में हम बात करेंगे। हम इस पे बात करेंगे, हमारे साथ हैं प्रोफेसर Shashi Bhushan Upadhyay, जो Indira Gandhi national open university में प्रोफेसर हैं हिस्ट्री के। तो शशि भाई, हमारे इस कार्यक्रम में आने के लिए बहुत धन्यवाद। संयोग की बात है कि हम लोग जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय में लगभग उसी समय थे, अर्ली नाइनटीन एटीज़, उन्नीस सौ अस्सी, इक्यासी, बयासी, तिरासी उस समय में थे, जब प्रोफेसर Ranajit Guha की जो अवधारणा थी Sub-altern studies की, या फिर जिसको हिस्ट्री फ्रॉम बिलो, एक तरह से हम मान सकते हैं कि इतिहास के जगत में, इतिहास का अध्ययन के जगत में एक तरह से उथल-पुथल मचा दिया था। अभी भी हमको इतिहास के जगत में हमको अलग-अलग खेमे के लोग मिलते हैं। कुछ लोग जो इन दिनों मतलब काफ़ी लिखा गया है, जो पूरे भक्ति भाव से प्रोफेसर गुहा के काम को देखते हैं, वो उनको मतलब एक तरह से सेंटली फिगर के तौर पर हिस्ट्री में मानते हैं। दूसरे तरफ ऐसे इतिहासकार हैं जो मानते हैं कि मॉडर्न हिस्ट्री में उनका अप्रोच जो था बहुत ही रेट्रोग्रेड था और वो उसको बहुत हार्श क्रिटिसिज्म करते हैं। हम चाहते हैं आपके साथ, आपसे जब बात हो रही थी कि हम इस कार्यक्रम में बात करेंगे, बहुत ज़रूरत है कि हम एक तरह से वॉक थ्रू करें, दोनों एक्सट्रीम व्यूज़ को अलग रखते हुए, समझाते हुए लोगों को, ताकि हमारे पाठक जो हैं वो समझें और क्यों महत्वपूर्ण है Sub-altern studies और हिस्ट्री फ्रॉम बिलो के कॉन्सेप्ट को समझने के लिए। तो सबसे पहले तो मैं आपसे ये समझना चाहूँगा, क्योंकि उन दिनों मैं इतिहास का छात्र नहीं था, तो यूनिवर्सिटी में रह के सुनते थे कंट्रोवर्सी हो रखी है, लेकिन ज़्यादा समझते नहीं थे। तो ज़रा समझाएंगे उस कंट्रोवर्सी को जो लोग नाइनटीन एटीज़ के अर्ली सालों में जो Sub-altern studies को लेकर जो कंट्रोवर्सी हुई वो क्यों हुई और प्रोफेसर Ranajit Guha ने उसको किस तरह से ट्रिगर किया था?
दरअसल ये पूरा विवाद इस मसले पर था कि अंततः इस मसले पे आया कि इतिहास को किस ढंग से लिखा जाए।
जी।
लेकिन विवाद शुरू इस बात से हुआ क्योंकि प्रोफेसर गुहा ने, जो कि एक अच्छे हिस्टोरियन थे, उस समय उनसे पहले उन्होंने एक किताब लिखी थी rule rule of property in Bengal.
rural Bengal.
तो एक बहुत ही अच्छी किताब है और वो जो ख़ास तौर से आइडियाज़ की हिस्ट्री को लेकर है, जो कि अपने आप में एक नया उस समय प्रयास था कि कैसे रूल ऑफ प्रॉपर्टी जो परमानेंट सेटलमेंट था बंगाल में, उसको एक इकोनॉमिक हिस्ट्री का पार्ट न होके एक इंटेलेक्चुअल हिस्ट्री का
जी। परमानेंट सेटलमेंट से जो बोलते हैं ज़मींदारी सिस्टम उसी से उसी से इवॉल्व होती है और जो एक तरह से हाँ।
ज़मींदारी, हाँ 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 इस्तमरारी बंदोबस्त या ज़मींदारी बंदोबस्त के नाम से जिसको जाना जाता है, तो उसका इतिहास बहुत कुछ लिखा गया था उस पर, लेकिन वो मुख्य रूप से आर्थिक इतिहास का हिस्सा होता था।
जी। हाँ, लेकिन वो तो पूरा संस्कृति और पूरी राजनीति पे छाई रही ज़मींदारी सिस्टम बहुत लंबे अरसे तक।
हाँ, तो हाँ, एक वो स्थिति थी। गुहा ने एक तीसरे एंगल से उसको अप्रोच किया कि कैसे उसका आइडियोलॉजिकल बेसिस क्या था, तो उसकी एक इंटेलेक्चुअल हिस्ट्री लिखी और उसको यूरोप में फिजियोक्रेट्स जो थे, एक फ्रेंच रिवॉल्यूशन से पहले फिजियोक्रेट
हम्म। हम्म। फिजियोक्रेट को कैसे समझाएंगे हमारे हिंदुस्तानी?
फिजियोक्रेट ऐसे थे क्योंकि उससे पहले एक वाणिज्यवाद की आइडियोलॉजी थी जो कि मानते थे कि व्यापार से ही धन पैदा होता है, तो इसलिए वो गोल्ड, सिल्वर या बुलियन जिसको कहते थे, इसको लेकर ज़्यादा चिंतित रहते थे कि ये ज़्यादा से ज़्यादा इकट्ठा कर लो।
जी। जी। जी।
तो वाणिज्यवाद या मर्केंटाइलिज्म की आइडियोलॉजी थी। फिजियोक्रेट जो आए उन्होंने इस आइडियोलॉजी को खारिज किया। इन्होंने कहा कि धन जो पैदा होता है ये ट्रेड से नहीं होता है, वो प्रोडक्शन से होता है, उत्पादन से होता है और ख़ास तौर से कृषि उत्पादन से होता है, प्राइमरी जो वो है।
हम्म। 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 हम्म।
तो उनका मुख्य रूप से योगदान ये था कि उन्होंने कहा कि कृषि जो है, एग्रीकल्चर से ही धन पैदा होता है, वेल्थ का प्रोडक्शन एग्रीकल्चर से होता है, वो कॉमर्स से नहीं होता।
जी। हम्म।
तो मर्केंटाइलिज्म को उन्होंने खारिज किया और इसके बाद ये फिजियोक्रेट्स एक पूरा जो मॉडर्न इकोनॉमिक्स डेवलप होता है होता है क्लासिकल इकोनॉमिक्स, उसका उन्होंने आधार तैयार किया, जिसमें कि मॉडर्न इकोनॉमिक्स जो classical economy Adam Smith, Ricardo, Marx, तमाम लोग आते हैं इसमें, उसका आधार यही था कि उत्पादन सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है।
हम्म।
डिस्ट्रीब्यूशन या कॉमर्स वो सेकेंडरी चीज़ है।
हम्म।
तो एक ये चीज़ तो गुहा ने इस बात को वो किया।
जी। वो उनके पहले की किताब में जो जो rule of property की बात कर रहे हैं हाँ।
हाँ rule of property in Bengal करके। तो वो तो एक बड़ा अच्छा इंटरवेंशन था, गुहा एक अच्छे इतिहास का।
हम्म। और उसके लिए पूरी तरह से इतिहास के जगत में एस्टैब्लिश हो गए थे।
नहीं, इतिहास के जगत में बिल्कुल ही इस्टेब्लिश नहीं हुए थे और उनको, क्योंकि वो अलग चीज़ थी, इतिहास का जगत उस समय जो कॉन्स्टिट्यूट होता था,
मतलब रूल ऑफ़ प्रॉपर्टी को जो मेन स्ट्रीम के जो इतिहासकार थे वो लोग उसको बहुत बड़ा बढ़िया काम नहीं मानते थे उस वक्त में।
क्योंकि नहीं नहीं, बढ़िया काम के अलावा मुझे लगता है कि उसको पढ़ा ही लोगों ने, क्योंकि इकोनॉमिक हिस्ट्री का बोलबाला था उस समय और इस ढंग की आइडियाज़ की हिस्ट्री पे उतना ज़ोर नहीं था और पूरा ज़मींदारी सिस्टम को एक इकोनॉमिक हिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से ही देखा जाता था और अंग्रेज़ों के कॉलोनियलिज्म से रिलेटेड।
जी। ओके।
तो गुहा ने भी उसको कॉलोनियलिज्म के पर्सपेक्टिव से अप्रोच किया, लेकिन एक हिस्ट्री ऑफ आइडियाज़ से अप्रोच किया।
जी।
तो वो बिल्कुल रिकग्नाइज नहीं थे उस समय और उनकी थीसिस को भी बहुत प्रॉब्लम झेलनी पड़ी।
हम्म। जी जी।
पहले उन्होंने विदेश में कहीं सबमिट किया था तो उन्होंने एक्सेप्ट नहीं किया था फ्रांस में, फिर कहीं और जमा किया उन्होंने, वहाँ किया, ऑस्ट्रेलिया में जाके फिर नौकरी कर रहे थे क्योंकि और कहीं।
जी।
तो एक ढंग से हम कह सकते हैं, जिसको उन्होंने खुद भी एक्नॉलेज किया है, कि वो एक मार्जिनल एकेडमिक्स का एक वो था, उसके वो पार्ट थे जो कि मेन स्ट्रीम से, क्योंकि उस समय जो इतिहासकार थे उनको ज़्यादा रिकग्नाइज नहीं करते थे।
बिल्कुल अलग। जी।
हो सकता है कि इसको लेकर होता यह है ना, गुहा ने खुद ही कहा है कि पायनियर्स का एक इम्पेशेंस होता है, जो पायनियर होते हैं उनका इम्पेशेंस होता है, तो उस इम्पेशेंस इम्पेशेंस होता है कि आना चाहते हैं, अपने को सिद्ध करना चाहते हैं।
हम्म। काफ़ी अच्छी बात है पायनियर्स का इम्पेशेंस अच्छा कॉन्सेप्ट। हाँ। हम्म।
तो सिद्ध करने के चक्कर में उन्होंने जो Sub-altern study जो पहली बार उन्नीस सौ बयासी में प्रकाशित हुई थी, पहला वॉल्यूम, तो उसका प्रीफेस लिखा था उन्होंने।
जी जी पहला वॉल्यूम हाँ जो था।
तो प्रीफेस में दो तीन बड़े स्ट्रांग स्टेटमेंट उन्होंने दिए थे। एक तो स्टेटमेंट उनका ये था कि अब तक का इतिहास लेखन भारतीय राष्ट्रवाद पर जो अब तक इतिहास लिखा गया है वो संभ्रांतवादी इतिहास है, इलिटिस्ट इतिहास है।
हम्म। हम्म।
और दो तरह के इलिटिज्म थे, एक औपनिवेशिक संभ्रांतवाद और इलिटिज्म और दूसरा बुर्जुआ नेशनलिस्ट इलिटिज्म।
कॉलोनियल हाँ। हम्म।
तो ये इलिटिस्ट हिस्ट्री थी पूरा।
हम्म हम्म।
अब इसमें ये बहुत स्ट्रांग इसमें
उसको उसको पॉपुलर भाषा में बोला भी जाता था कि so far the history of India has been history from above history from above और हिस्ट्री फ्रॉम बिलो उस तरह से करके जक्स्टापोज किया जाता था।
hmm हाँ अब अब हाँ एक तो ये किया था उन्होंने, उस पर मैं आऊँगा, हिस्ट्री फ्रॉम बिलो की ट्रेडिशन और इनका जो डिपार्चर उससे भी है एक, तो उस पर एक ही स्ट्रांग स्टेटमेंट था।
जी। जी। हाँ। तो एक तो ये था उनका कि हाँ।
तो कहीं ना कहीं ये कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो का वो जो है ना, the history of the hitherto existing society is the history of class struggle, आज तक का सारा इतिहास वर्ग संघर्ष का।
right. right हाँ। जो है सिर्फ़ सिर्फ़ क्लास स्ट्रगल का है।
हाँ, तो वो उसका एक इसमें भी एक थोड़ा they have रिफ्लेक्शन है वहाँ से डिराइव करते हैं।
reflection दे देखने को मिलता है हाँ।
और जिस ढंग से वो भी एक मार्क्स के हिसाब से एक प्री मैच्योर स्टेटमेंट था क्योंकि कैपिटल में आते आते पूरी धारणा बदलती है क्योंकि सोसाइटी बहुत तरह की होती है सारी सोसाइटी में वर्ग संघर्ष ही नहीं होता है।
जी चेंज हो जाती है उनकी हाँ इवॉल्व करती है बहुत आगे जाके हाँ।
जैसे कि लाखों साल पहले जो सोसाइटी थी जिसको हंटिंग गैदरिंग सोसाइटी के नाम से जानते हैं उसमें वर्ग संघर्ष नहीं था।
हम्म। जी।
वर्ग संघर्ष तब शुरू होता है जब एक्यूमुलेशन शुरू होता है एग्रीकल्चर शुरू एग्रीकल्चर भी नहीं जब से सरप्लस होता है और एक्यूमुलेशन शुरू होता है और जब से स्टेट फॉर्मेशन होता है तो एक ढंग से वर्ग संघर्ष शुरू होता है।
हम्म।
तो पूरी लेकिन वैसा ही स्ट्रांग स्टेटमेंट था जिसमें कि पूरा इन्होंने खारिज किया था।
जी।
उससे भी स्ट्रांग स्टेटमेंट एक और था जिसमें उन्होंने कहा <clears throat> कि किसान विद्रोह का इतिहास जो है वो काउंटर इंसर्जेंसी का इतिहास है मतलब विद्रोह विरोध का इतिहास है।
हम्म।
विद्रोह का इतिहास नहीं है वो विद्रोह विरोध का इतिहास है और विद्रोह विरोध तीनों अब इसमें उन्होंने मार्क्सिस्ट हिस्टोरियंस को भी समेट लिया।
हम्म।
पहले स्टेटमेंट में दो तरह के हिस्टोरियंस थे कॉलोनियल हिस्टोरियंस और बुर्जुआ नेशनलिस्ट हिस्टोरियंस।
राइट। हम्म।
दूसरे वाला स्टेटमेंट जिसमें किसान विद्रोह के इतिहास की बात उन्होंने कही तो उसमें कहा
तो विद्रोह और विरोध को वो फर्क।
विद्रोह विरोध का विद्रोह के विरोध का इतिहास है counter insurgency it's history of the history of peasant insurgency is actually history of counter insurgency उसको विद्रोह का विरोध किया उन्होंने क्योंकि विद्रोह का विरोध कैसे किया?
Okay counter counter insurgency हम्म।
क्योंकि उन्होंने किसान विद्रोह के इतिहास को किसान का इतिहास न लेके किसी और इतिहास में तब्दील कर दिया।
हम्म।
तो किसान की जो एजेंसी थी उसकी सक्रियता थी वो ख़त्म कर दी। कॉलोनियलिस्ट ने उसको इंपीरियलिज्म के इतिहास की तरह ट्रीट किया कि कॉलोनियल रूल कैसे बढ़ रहा है किसानों को विद्रोह ने कैसे उसको बाधित किया है और कैसे बढ़ रहा है कैसे हमने उसको सप्रेस किया और कैसे तो किसान के विद्रोह का इतिहास उसके एक्चुअली विद्रोह विरोध का इतिहास हो गया।
हम्म।
बुर्जुआ नेशनलिस्ट ने उसको नेशन की हिस्ट्री की तरह से ट्रीट किया कि किसान का विद्रोह कैसे राष्ट्र के निर्माण की ओर बढ़ रहा है तो वो राष्ट्र का इतिहास हो गया किसान विद्रोह का इतिहास न रहा।
हम्म हम्म।
और मार्क्सिस्ट हिस्टोरियन ने उसको जो है क्लास के उसकी तरह ट्रीट किया कि वो एक्चुअली क्लास फॉर्मेशन का इतिहास है तो वहाँ से भी किसान गायब हो जाता है क्योंकि तीनों ने किसान के वास्तविक मानसिकता को आ, नहीं समझा इनका ये आर्गुमेंट था।
हम्म हम्म। जी।
तो अब जब ये आर्गुमेंट इन्होंने दिया जिसको मैं मानता हूँ कि एक अनप्रोवोक्ड डिक्लेरेशन ऑफ़ वॉर था इतिहास के जगत में भारतीय इतिहास के जगत में it was an unprovoked declaration of war.
इतिहास के जगत में।
तो रिएक्शन होना ही था।
जो जहाँ जो जवाहरलाल यूनिवर्सिटी में बहुत रिएक्शन हुआ नहीं हम लोग चूँकि उस कैंपस में थे तो वहाँ पे सुनने को
और हर जगह बाहर से भी हाँ जैसे जावेद आलम ने सबसे पहले लिखा जावेद आलम तो जेएनयू में नहीं थे फिर भी उन्होंने बहुत स्ट्रांग स्ट्रांगली इसके खिलाफ लिखा और जगहों पर भी लोगों ने लिखा तो रिएक्शन बहुत स्ट्रांग था क्योंकि इनका अटैक बहुत स्ट्रांग था।
जेएनयू में नहीं थे हाँ जी। हम्म। जी।
तो ये माहौल था।
एक चीज़ समझाइए ये हिंदुस्तान में जो राष्ट्रीय आंदोलन था, जो नेशनलिस्ट मूवमेंट था, उसको कई बार सम, लोग समझाते हैं कि उनके पर्सपेक्टिव से उन्होंने कॉलोनियल फोर्सेस और नेशनलिस्ट फोर्सेस में कुछ ज़्यादा भिन्नता या डिफरेंस नहीं उनको नज़र आता था, मतलब अपने आर्गुमेंट्स उन्होंने दिए, पेश किए थे। इसके बारे में ज़रा कुछ बता पाएंगे कि कि नेशनलिस्ट हिस्टोरियंस जो थे उनको इतनी नाराज़गी क्यों हुई थी?
नेशनलिस्ट हिस्टोरियंस तो आप समझिए कि उस समय जब गुहा का आता है तो नेशनलिस्ट हिस्टोरियंस थे नहीं उस ढंग से, जो प्योर नेशनलिस्ट कहा जा सकता था वो तो ताराचंद वगैरह या और लोग जो है पहले के आ, सरदार पनिकर वगैरह पहले के हिस्टोरियन थे।
जो हाँ प्योर जो वो तो खैर बहुत पहले के थे हाँ। हम्म।
नेशनलिस्ट हिस्ट्री जो है कहीं ना कहीं मार्क्सिस्ट हिस्टोरियंस ने अप्रोप्रिएट कर लिया था और मार्क्सिस्ट हिस्टोरियंस का, मार्क्सवादी इतिहासकारों का बोलबाला था इस पीरियड में।
जी जी। हम्म।
आप कहिए लेट सेवेंटीज़ में और अर्ली एटीज़ में मार्क्सवादी हिस्टोरियंस का बोलबाला था, जो कि राष्ट्रवाद के इतिहास को कहीं ना कहीं उसमें क्लास एलिमेंट आता था, इकोनॉमिक का अर्थ वर्ग अर्थ माने आर्थिक और इन सब चीज़ों को लाके वो करते थे।
और हम्म।
तो एक ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हिस्ट्री थी, इसीलिए उनको दुख भी हुआ कि हमने इतने दिनों से राष्ट्रवाद की एक अलग तरह की इतिहास लिख रहे हैं और इसका भी एक इसकी भी कोई प्रशंसा प्रशंसा तो छोड़िए, इसका भी कोई रिकग्निशन नहीं है कि ये प्रॉपर इतिहास है। और मार्क्सवादी इतिहासकारों ने एक हिस्ट्री फ्रॉम बिलो शुरू किया था।
हम्म। हम्म।
ये subaltern studies history from below से इन्होंने लिया था, लेकिन हिस्ट्री फ्रॉम बिलो से ये अलग एक डिपार्चर भी था, उस पर बात करेंगे। लेकिन शुरुआत हिस्ट्री फ्रॉम बिलो की मार्क्सवादी इतिहासकारों ने किया था, तरह तरह का लेबर मूवमेंट पे लिखा, पेजेंट मूवमेंट पे लिखा।
हम्म। तो अगर हम समझना चाहें कि इन्होंने जो बोला कि Sub-altern हिस्ट्री लिखी जानी चाहिए, Sub-altern हिस्ट्री को बोला, तो उसके क्या मेन पॉइंट्स है?
हम्म।
उनके हिसाब से Sub-altern हिस्ट्री क्या थी, दूसरे किस्म के इतिहास से कैसा फ़र्क था?
हाँ। तीन चीज़ें उस समय इन्होंने उस चीज़ को ले आए। पहली चीज़ ये थी कि किसान की के एजेंसी को रिकॉग्नाइज करना चाहिए, माने उसके कि किसान अपने विद्रोह में खुद सक्रिय था, वो किसी और का इतिहास नहीं था, किसान का खुद का इतिहास था और एक सक्रियता थी उसकी, इसको माना जाना चाहिए, पहली चीज़ ये। दूसरी चीज़ ये उन्होंने कहा कि किसान या जो भी Sub-altern क्लास थे, और Sub-altern जो है शब्द उस पर बाद में करेंगे, एक्चुअली इतना ज़्यादा है कि हर चीज़ पे लंबी बहस हो सकती है, लेकिन अभी तीन चीज़ें, एक तो कि किसान की एजेंसी होनी चाहिए, दूसरा कि Sub-altern डोमेन जो है, ये Sub-altern वो एक स्वायत्त डोमेन है, ये अलग है।
हम्म जी जी जी। हम्म। हम्म।
पूरे उसमें जो है समाज में दो क्षेत्र हैं, दो डोमेन क्लियरली डिमार्केटेड डोमेन है। एक संभ्रांत का, संभ्रांत वर्ग का डोमेन है, दूसरा Sub-altern वर्ग का डोमेन है, Sub-altern.
एलीट एलीट और Sub-altern.
और यहाँ Sub-altern एक क्लास नहीं है, Sub-altern एक आइडिया है। Sub-altern वो है जो कि इलीट नहीं है, तो जो संभ्रांत नहीं है वो Sub-altern है। तो Sub-altern को हम वर्ग की, जैसे निम्न वर्ग के या इसको निम्न वर्गीय प्रसंग के नाम से अनुवाद कई बार जगह हुआ है, उस मुझे मेरे हिसाब से वो सही अनुवाद नहीं है।
गलत है।
Sub-altern अध्ययन अनुवाद उसका सही होगा, क्योंकि Sub-altern शब्द जो है निम्न वर्ग नहीं है।
जी।
मिडिल क्लास को भी उन्होंने कई जगह पर देखा कि वो Sub-altern हो सकता है खास परिस्थितियों में।
Sub-altern हो सकता
तो सबल्टर्निटी एक पावर रिलेशनशिप है, वो इकोनॉमिक रिलेशनशिप नहीं है।
हम्म।
वर्ग एक इकोनॉमिक रिलेशनशिप है, सबल्टर्निटी एक पावर रिलेशनशिप है।
हम्म।
इसलिए इन्होंने दो अलग डोमेन की बात की। तो ये डोमेन क्लास डोमेन नहीं है, ये डोमेन पावर डोमेन है, लेकिन बिल्कुल उन्होंने सेपरेट कर दिया।
जी।
और तीसरी चीज़ उन्होंने कहा, खासतौर से किसानों के संदर्भ में और किसान विद्रोह के संदर्भ में, कि किसानों की अपनी चेतना को कभी ध्यान में नहीं रखा गया।
हम्म
उसको हमेशा या तो माना गया कि जैसे कॉलोनियल हिस्टोरियोग्राफी में माना गया कि ये बदमाशों की चेतना है, दे आर डिसरप्टर्स.
जी।
राष्ट्रवादी इतिहास में माना गया कि ये राष्ट्रवाद की चेतना है जो कि किसानों में थी, और मार्क्सवादी इतिहास में हाँ राष्ट्रवाद मोबिलाइज कर रहा है, और मार्क्सवादी इतिहास माना गया कि उनमें वर्ग चेतना थी।
और उनको उनको मोबिलाइज कर रहे हैं और वो उभर के आ रहे हैं और हाँ। जी।
इन्होंने कहा कि किसान की अपनी चेतना क्या थी इसको कभी ध्यान में नहीं दिया गया, और उसमें रिलीजियस एलिमेंट कितने थे, उसमें धार्मिक एलिमेंट, प्री मॉडर्न एलिमेंट कितने थे, इसको ध्यान में नहीं रखा गया।
हम्म।
तो ये तीन चीज़ें इनकी खास रूप से थी।
जी। उन्नीस सौ बयासी में पहला वॉल्यूम आता है Sub-altern studies का।
हम्म।
उसके बाद एक Sub-altern स्कूल डेवलप होता है। ये डिबेट चलती रहती है। आपने कहा कि बहुत ज़्यादा डिसरप्टिंग फोर्स का एक तरह से डिसरप्टर के तौर पे एक्ट किए थे उस समय प्रोफेसर गुहा।
हम्म।
उसी समय ये किताब आने के बाद वो इंग्लैंड में जाके यूनिवर्सिटी ऑफ ससेक्स में प्रोफेसर बन जाते हैं और एक तरह से Sub-altern स्कूल ऑफ हिस्ट्री मेरे ख्याल से उभर के आता है। तो 80 के दशक में आगे चल के किस तरह की डिबेट हमको हिस्ट्रियोग्राफी और इतिहास के जगत में देखने को मिलती है?
अब निश्चित रूप से क्लियर डिवाइड हो गया। जो लोग एस्टेब्लिश्ड इंडियन उसमें थे, एकेडमिया में थे, ज़्यादातर मार्क्सवादी इतिहासकार थे या मार्क्सवाद से प्रभावित थे।
जी।
दरअसल ये लोग भी Sub-altern studies को देखा जाए तो तीन फेज हम पाते हैं।
हम्म।
पहले फेज में मार्क्सवाद का प्रभाव था इन पर, और काफ़ी सारे उसमें टर्मिनोलॉजी जो यूज़ करते हैं, क्लास टर्मिनोलॉजी भी इसमें है, और जो पूरा एक तीसरा स्टेटमेंट इन्होंने दिया कि failure of the nation to come in its own, इनका प्रोजेक्ट ये था कि ये समझाया जाए कि किस ढंग से राष्ट्र नहीं बन पाया, क्योंकि राष्ट्र बनने की जो धारणा थी वो ये धारणा इनकी थी कि जिसमें कि प्योर मतलब कॉलोनियलिज्म के सारे एलिमेंट ख़त्म हो जाने चाहिए और बुर्जुआ नेशनलिस्ट एक स्टेट का फॉर्मेशन होना चाहिए, जो कि नहीं हुआ, हम्म।
जी। हम्म।
इनका मानना था, जिस फ्यूडल एलिमेंट्स थे। तो इनकी वोकेबुलरी काफ़ी पहले की मार्क्सवादी वोकेबुलरी से थी।
जी। ठीक।
तो पहले वाले फेज में हम मानते हैं कि तीन वॉल्यूम तक गुहा ने छः वॉल्यूम एडिट किए Sub-altern studies के, उसके बाद के वॉल्यूम और लोगों ने एडिट किए, छः शुरू वाले वॉल्यूम इन्होंने एडिट किए।
जी।
तीन वॉल्यूम तक ये सबल्टर्न एक कहीं ना कहीं क्लास के नज़दीक था, सबल्टर्न की अवधारणा, और किसानों को लेके चलता था।
ठीक है।
चौथे और पांचवें वॉल्यूम में हम पाते हैं कि एक ट्रांजिशन का फेज आता है जिसमें कि पोस्ट कॉलोनियल जो आ, और पोस्ट मॉडर्निज्म का प्रभाव शुरू होता है और प्रभाव आता है ख़ासतौर से बर्नार्ड कोहन के आर्टिकल्स, गायत्री चक्रवर्ती स्पिवाक के आर्टिकल्स, फिर थोड़ा एक डायरेक्शन चेंज होता होना शुरू होता है।
हम्म।
फिर थर्ड फेज आता है जिसमें पूरी तरह से छठे वॉल्यूम के बाद एक तरह से काफ़ी हद तक ज़्यादातर लोग एक डायरेक्शन पोस्ट कॉलोनियलिज्म की ओर, तो एक पोस्ट कॉलोनियल हिस्टोरियोग्राफी की तरह डेवलप होता है। इन तीनों फेजेज में हम पाते हैं कि जो स्टैब्लिश्ड हिस्टोरियंस थे, चाहे वो लिबरल हों, चाहे नेशनलिस्ट हों, चाहे मार्क्सवादी हिस्टोरियंस हों, उन्होंने इससे नाराज़गी जताई क्योंकि ये उनको लगा कि कहीं ना कहीं आ, उनके योगदान को नकार रहे हैं और बिल्कुल चीज़ों को ऐसे पेश करने की कोशिश कर रहे हैं जो कि हर मामले में नई नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
कुछ चीज़ें पहले से कही गई हैं, पहली बात यह है, और दूसरी चीज़ें कि जो नहीं भी कही गई हैं उनको एक डिस्कशन के तहत लाना चाहिए, बजाय इसके कि एक अटैक के तरह आना चाहिए। तो ये बेसिक डिवाइडिंग लाइन थी। जहाँ तक सबल्टर्न स्कूल का सवाल है, सबल्टर्न स्कूल में शुरुआती, जैसे मैंने बताया कि ये सबल्टर्न एक इन तीन चीज़ों को लेकर एक स्वायत्त सक्रिय एजेंट की तरह था, लेकिन बाद वाले फेज में सबल्टर्निज्म, सबल्टर्न एक आइडिया की तरह रह गया।
हम्म।
वो पावर रिलेशनशिप तो पहले भी था सबल्टर्न का, लेकिन बाद में वो पावर रिलेशनशिप भी ख़त्म होने लगी। सबल्टर्न को माना गया कि ये जो स्टेटिस्ट डिस्कोर्स है, पहले हिस्टोरियोग्राफी और हिस्टोरियोग्राफी, नॉन सबल्टर्न हिस्टोरियोग्राफी के इन्होंने कहा कि ये संभ्रांतवादी इतिहास है।
हम्म। जी।
बाद में इन्होंने कहा कि ये राज्य सत्तावादी इतिहास है, statist historiography, state oriented historiography है।
state state
तो ये दोनों फेजेज में इनका अटैक बदस्तूर जारी रहा, जो और हिस्टोरियंस थे और जो ये कह रहे थे, लेकिन इनमें भी ये चेंज आता है जो कि ये कुछ लोग रिकग्नाइज इनमें करते हैं, कुछ लोग नहीं रिकग्नाइज करते हैं। इनमें चेंज ये आता है कि सबल्टर्न एक सक्रिय स्वायत्त एजेंट की तरह जो था वो बाद में वो ख़त्म हो जाता है।
गायत्री चक्रवर्ती स्पिवाक का जैसे मानना है, जो कि फिफ्थ वॉल्यूम में उन्होंने एक क्रिटिक लिखा सबल्टर्न का, उन्होंने कहा कि ये बुर्जुआ कंसेप्ट है सबल्टर्निज्म का, क्योंकि ये आप ऑटोनॉमी की बात कर रहे हैं।
हम्म।
एक्चुअली उन्होंने कहा कि सबल्टर्न वो होता है जिसकी सोशल मोबिलिटी कोई होती नहीं, ज़ीरो होता है। ये पूरी तरह से पहले कंसेप्ट के विरोध में था।
हम्म।
तो स्पिवाक ने ये कहा। फिर उन्होंने एक आर्टिकल भी लिखी, can the subaltern speak, तो उसमें उन्होंने कहा कि subaltern can not speak, they have no voice.
हम्म।
तो सबल्टर्निज्म इज समथिंग, अब इस नए कंसेप्शन में, which is completely constituted by the dominant discourse, by the statist discourse.
hmm.
The dominant discourse constitutes the subalternism. So in fact the subaltern एक अलग डोमेन की तरह एग्जिस्ट कर ही नहीं सकता, वो डोमिनेंट डिस्कोर्स का पार्ट है। पहले
तो क्या ये पहले की जो सारी जो अवधारणाएँ थी उसको नेगेट नहीं कर रही थी?
पूरी तरह से निगेट है।
हाँ।
दूसरी चीज उन्होंने कहा कि सबल्टर्न डिस्कोर्स से पहले, विमर्श से पहले नहीं है, विमर्श में ही सबल्टर्न पैदा हो रहा है।
हम्म।
पहले सबल्टर्न एक एक्टिव एजेंट की तरह रियलिटी में एग्जिस्ट कर रहा है, शुरू में जो धारणा इनकी थी।
हम्म। जी।
बाद में जो डेवलप होता है इनका, उसमें सबल्टर्न विमर्श का हिस्सा है और वो भी प्रभुत्वशाली विमर्श का हिस्सा है, मतलब सबल्टर्न की रियलिटी है ही नहीं, इट्स पार्ट ऑफ डिस्कोर्स।
हम्म। हम्म।
तो आप देख रहे हैं ना कि एक काफ़ी सी चेंज है, एक बहुत रेडिकल डिपार्चर है जो इनके पहले का कंसेप्शन है।
जी। जी, बिल्कुल। जी। ये भी वो है कि पिछले दस साल से, मतलब अपनी ज़िंदगी के लास्ट के दस पंद्रह या शायद उससे भी थोड़ा ज़्यादा ज़्यादा वक्त से प्रोफेसर गुहा ने इतिहास के बारे में कुछ खास कुछ नहीं लिखा। वो बंग, बंग, बांग्ला लिटरेचर की तरफ काफ़ी हद तक चले गए, उसके बारे में उन्होंने अध्ययन किया, उसके बारे में उन्होंने लेख लिखे। हमारे जो इस कार्यक्रम को जो सुन रहे हैं, जो देख रहे हैं, उनको एक चीज़ जानने की बहुत उत्सुकता होगी कि ये तो एक बहुत ही डेंस और बहुत ही एकेडमिक खेमों के बीच का एक डिबेट था, जिसमें कई बार हॉस्टिलिटी भी थी, कई बार फ्रेंडली तरीके से भी बातचीत होती थी। लेकिन क्या इससे इतिहास के अध्ययन में किस तरह के इम्प्रूवमेंट देखने को मिले हमको?
इतिहास के अध्ययन में एक्चुअली काफ़ी इम्प्रूवमेंट, इनका जो योगदान था वो काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान था।
जी।
बल्कि मैं तो कहूँगा कि शुरू में जो है जब ये आया तो एक तरह से इसका इलेक्ट्रिक इफेक्ट था, मतलब क्योंकि पूरा माहौल उस समय ये था, उस समय आप देखें कि कहीं ना कहीं एक अथॉरिटेरियनिज्म का माहौल था, सेवेंटीज़, लेट सेवेंटीज़ का माहौल, इमरजेंसी थी, नक्सलाइट रिवोल्ट को बुरी तरह से क्रश कर दिया गया था, तमाम हाँ प्रॉब्लम शुरू तो तमाम यंग लोग थे, यूथ जो था वो बहुत डिसग्रंटल्ड यूथ था।
जी। बिल्कुल। इमरजेंसी ख़त्म हुई थी, जी। दबाया गया था। पंजाब में प्रॉब्लम शुरू हो गया था, हाँ। हम्म।
तो कहीं ना कहीं वो इस्टेब्लिश ट्रेडिशन जो बुर्जुआ नेशनलिस्ट ट्रेडिशन तो थी ही, लेकिन मार्क्सवाद की भी एक ट्रेडिशन ऐसी आई थी जो कि कहीं ना कहीं
हम्म।
जिसका एक कम से कम जो नौजवान लोग थे उनके दिमाग में धारणा थी कि ये लोग मार्क्सवादी इतिहासकार भी कुछ खास या मार्क्सवादी लोग भी कहीं ना कहीं जो पावर स्ट्रक्चर है के पार्ट बन रहे हैं।
पावर स्ट्रक्चर उसी के इर्द गिर्द पार्ट हाँ।
तो they were against them also तो वो वो लोग काफ़ी इसकी ओर आकर्षित हुए थे।
हम्म।
और ख़ास तौर से जब ये बात सामने उनके आई और इसकी एक ट्रेडिशन भी थी ट्रेडिशन ये थी कि उस समय जो ब्रिटेन में या उसमें हिस्ट्री फ्रॉम बिलो बहुत पॉपुलर हो रहा था।
हम्म।
E P Thompson, George Rudé, Christopher Hill वगैरह इन लोगों ने तमाम लिखा जिसमें कि कहीं ना कहीं पॉपुलर एजेंसी को, पॉपुलर हिस्ट्री को देखा गया और पॉपुलर हिस्ट्री को उन्होंने अलग किया जो कन्वेंशनल हिस्ट्री से है, कन्वेंशनल आइडिया से भी है और कहीं ना कहीं एक तरह से ऑर्थोडॉक्स मार्क्सिज्म से भी अलग किया उसको।
ji. जी।
तो वो काफ़ी अपीलिंग पहले से ही था। तो जब ये आया तो उसका एक पार्ट बन के आता है शुरू के फेज में।
हम्म।
तो उसका जब पार्ट में आता है तो इसका बहुत बड़े लेवल पर यंग हिस्टोरियंस द्वारा रिसेप्शन होता है। वो नहीं भी पूरी तरह समझ पाए लेकिन फिर भी आ, इसको उन्होंने अच्छे ढंग से ग्रहण किया। तो इसका बहुत अच्छा इफेक्ट था और नए तरह के इतिहास लिखने की एक धारणा और परंपरा शुरू होती है।
जी। हाँ, उस समय उसके बाद हम देखते हैं कि हिंदुस्तान में अलग अलग पेजेंट स्ट्रगल्स के बारे में हम्म। अलग तरह से स्पेशलाइज तरीके से शोध होते हैं, किताबें लिखी जाती हैं, अभी भी बहुत कुछ होता है जो एग्जैक्टली शायद वो जो आइडिया से कि सिर्फ हमको नेताओं का इतिहास नहीं देखना है, लेकिन हमको आ, लोगों की जनता की भी का भी इतिहास को हमको देखना चाहिए, तो वो हमको जी।
और ये बात आ रही थी पहले से ही, क्योंकि आप लेबर मूवमेंट में देखते हैं कि ट्रेड यूनियन का पहले इतिहास लिखा जाता था।
हम्म।
जैसे मान लिया जाता था कि labour movement trade union movement है, लेकिन बाद में लेट सेवेंटीज़ अर्ली एटीज़ में हम देखते हैं कि हाँ मजदूरों का इतिहास ज़्यादा ब्रॉडर हो जाता है।
हम्म। जी कि वो हाँ अलग करके थे। जी।
ट्रेड यूनियन का तो ऑर्गेनाइज्ड लेबर का इतिहास है ना, लेकिन मजदूरों का इतिहास ज़्यादा बड़ा, वैसे ही किसानों का इतिहास यूनियन और उससे अलग लोग में कंसीव, तो इसका एक पॉजिटिव इम्पैक्ट रहा, निश्चित रूप से इसका एक पॉजिटिव इम्पैक्ट रहा।
जी।
और Ranajit Guha का बड़ा रोल उसमें था, क्योंकि Ranajit Guha जहाँ तक इनका पर्सनल होता, काफ़ी दिनों तक ये मार्क्सिस्ट शब्दावली का इस्तेमाल करते रहे बहुत समय तक। बहुत बाद में जाकर इन्होंने थोड़ा उससे अलग लिखना शुरू किया।
हम्म। सो आपने मतलब बहुत ही संक्षेप में मतलब समझाने की कोशिश की, आपने अपने कार्यक्रम में हम लोग आपने बताया भी कि इसके इतने पहलू हैं, अलग-अलग पहलुओं पे बहुत लंबी घंटों तक बहस हो सकती है, लेकिन बाय एंड लार्ज हमको इतना क्लैरिटी मिला कि प्रोफेसर Ranajit Guha ने किस तरह का अलग इतिहास एक आउटसाइड फोर्स के तौर पे आए और आके एक तरह से डिसरप्शनिस्ट का रोल प्ले करते हुए एक नए किस्म का एक स्कूल को ओपन किया, तो और उससे काफ़ी इतिहास के जो का जो अध्ययन है उसमें इम्प्रूवमेंट्स आए।
तो हम उम्मीद करते हैं कि हमारे जो जी
एक चीज़ बस कहना चाहूँगा कि निश्चित रूप से एक डिसरप्शन वाला एलिमेंट रहा, लेकिन उनके दिमाग में हमेशा ये थी कि इस डिसरप्शन को एक कंस्ट्रक्शन, एक रचनात्मक रूप से अगर इसका उपयोग होता है तो बेहतर हुआ, जो कि हुआ भी, एक रचनात्मक उपयोग हुआ।
जी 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 तो सिर्फ डिसरप्शन नहीं हुआ, उससे कुछ नया भी निकल के आया और जो नया कंस्ट्रक्ट हुआ।
हाँ, निकल के आया निश्चित निश्चित रूप से।
तो हम उम्मीद करते हैं कि हमारे जो श्रोता हैं, जो देख रहे हैं इस कार्यक्रम को, वो प्रोफेसर Ranajit Guha और subaltern studies, history from below, history from above, अलग अलग जो आइडियाज़ हैं, इन सब चीज़ के बारे में काफ़ी हद तक समझे होंगे। और मैं उम्मीद करूंगा कि वो खुद अपनी शोध करें और आगे चल के और पढ़ाई लिखाई करें और इतिहास के बारे में और अपना ज्ञान को विकसित करें। नमस्कार।